कौन संभालेगा jdu me number two की कुर्सी? संजय झा के लिए नीतीश कुमार ने खड़ी कर दी मुश्किलें। नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV Bihar का स्पेशल शो चुनावी चौसर और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। दरअसल गुरुवार को जदयू में शामिल मनीष वर्मा को पार्टी ने राष्ट्रीय महासचिव की बड़ी जिम्मेदारी सौंप दी है और इस बात की घोषणा कार्यकारी अध्यक्ष संजय झा ने करी। भले ही वह अंदर से यह घोषणा करना नहीं चाह रहे होंगे, लेकिन मजबूरन उन्हें इस बात की घोषणा करनी पड़ी। ऐसे में मनीष वर्मा को राष्ट्रीय महासचिव की जिम्मेदारी सौंपकर नीतीश कुमार ने पावर बैलेंस करने का काम किया है। इसके साथ ही उन्होंने संजय झा को संदेश भी देने का काम किया है कि देखिए, आप खुलेआम फैसला नहीं ले सकते। अगर आपके एक हाथ में हमने लड्डू दिया है तो दूसरे हाथ में हथकड़ी भी है। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों हम कह रहे हैं, तो आइए आपको थोड़ा विस्तार में बताते हैं। दरअसल पूर्व आईएएस अधिकारी मनीष वर्मा ने जदयू में शामिल होकर सियासी सफर का आगाज कर दिया है। मनीष वर्मा सीएम नीतीश के गृह जनपद नालंदा से ही आते हैं, उन्हीं की जाति के हैं और उनके नाम की चर्चा सीएम के उत्तराधिकारी के रूप में भी पहले से होती रही है। अब जदयू में मनीष की एंट्री के मायने क्या है? दरअसल बिहार में एनडीए सरकार की अगुवाई कर रही है नीतीश कुमार की पार्टी jantadal united में पूर्व आईएएस अधिकारी मनीष वर्मा शामिल हुए। यह सीएम नीतीश के सचिव भी रह चुके हैं। मनीष वर्मा ने जदयू ज्वाइन करने के बाद कहा कि पहले वह नीतीश कुमार के दिल में थे और अब वह उनके दल में आ गए हैं। यहाँ मौजूद सभी नेताओं से उन्हें कुछ न कुछ सीखने का मौका मिला है। मनीष ने जदयू के कार्यकारी अध्यक्ष संजय झा की मौजूदगी में पार्टी की सदस्यता ग्रहण की थी। संजय झा को भी अभी कुछ ही दिन पहले नई दिल्ली में हुई जदयू राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में पार्टी का कार्यकारी अध्यक्ष चुना गया था। नीतीश कुमार की अगुवाई वाली पार्टी में बतौर कार्यकारी अध्यक्ष संजय झा की ताजपोशी के साथ ही सियासी गलियारे में उन्हें पार्टी प्रमुख का उत्तराधिकारी तक बताया जाने लगा था। नीतीश के उत्तराधिकारी के रूप में उन्हीं की जाति और जनपद से आने वाले मनीष वर्मा के नाम की भी चर्चा होती रही है। और अब पार्टी में मनीष वर्मा को जब यह पद मिला है तो जो धारा है पार्टी की और लोगों के विचार की वह बदल गई है। मनीष की एंट्री को कोई संजय झा के लिए संदेश बता रहा है तो कोई इसे अपनी जाति को साधे रखने के लिए नीतीश कुमार की सोची समझी चाल बता रहा है। जदयू में मनीष झा को महासचिव का पद मिलना संजय झा के लिए संदेश है या सीएम नीतीश का पावर बैलेंस, यह तो वक्त बताएगा, लेकिन नीतीश कुमार सियासत के माहिर खिलाड़ी हैं जो कब कौन सी चाल चलेंगे कई बार उनके आसपास रहने वाले लोगों को भी इस बात की जानकारी नहीं होती। वह जनता के नब्ज पकड़कर उसके हिसाब से स्थिति का आकलन करते हुए फैसला लेते हैं और शायद यही वजह है कि लोग उन्हें जब हारा हुआ समझते हैं तब वह मजबूती के साथ वापसी करते हैं। नीतीश ने संजय झा को कार्यकारी अध्यक्ष बनाया तो इसमें सवर्णों को साधने के साथ सहयोगी बीजेपी को लंबे साथ का संदेश देने की कवायद मानी गई, लेकिन अब चर्चा उत्तराधिकारी पर आ गई है। नीतीश को अपनी पार्टी में यह बर्दाश्त नहीं कि किसी नेता का कद बहुत बड़ा हो जाए। नीतीश की एनडीए में वापसी के बाद से लगातार ही संजय झा का कद निरंतर बढ़ रहा था और मजबूत होता चला गया। अब नीतीश ने अपने गृह जिले और जाति से आने वाले मनीष वर्मा की एंट्री कराकर पावर बैलेंस करने का काम किया है और संजय झा को कहीं ना कहीं मैसेज देने का भी काम किया है कि आप अपने लिमिट में रहिए। तो आपको क्या लगता है कि इससे आने वाले दिनों में क्या कुछ जदयू खेमे में देखने को मिलेगा और संजय झा क्या वाकई में इससे नाराज हैं? तो आप कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें और आगे की तमाम खबरों के लिए देखते रहें Capital TV Bihar. धन्यवाद।